India गठबंधन के घटक दलों में से एक डीएमके लगातार सनातन धर्म पर आपत्तिजनक टिप्पणी कर रही है। चौंकाने वाली बात तो यह है कि अपने आप को हिंदूवादी पार्टी कहने वाली Shiv Sena उद्धव बाला साहेब ठाकरे गुट भी इस मामले पर चुप्पी साधे हुए है। सवाल यह है कि आखिरकार India गठबंधन दलों में क्या आपसी सामंजस्य नहीं है और सनातन के मुद्दे पर आखिरकार क्यों अधिकतर पार्टियां चुप हैं? इस पूरे विषय पर बात करने के लिए हमारे साथ अयोध्या से आए हुए हनुमानगढ़ी के राजू महंत दास जी हैं, उनसे बात करते हैं। महाराज जी, आ, लगातार आप बयान सुन रहे हैं, चुनाव है तो चुनावी बयानबाजी तो होती है, लेकिन सनातन धर्म पर लगातार टिप्पणी की जा रही है, बहुत आपत्तिजनक टिप्पणी की जा रही है। शुरुआत हुई थी एम के स्टालिन के बेटे हैं उदयनिधि स्टालिन, उन्होंने कहा कि सनातन डेंगू मलेरिया की तरह है और इसका उन्मूलन जरूरी है।
नहीं, दुर्भाग्यपूर्ण है। आपने कहा कि चुनाव है और चुनाव में बयानबाजी होता है। नहीं, इससे चुनाव से कोई लेना देना नहीं है। जो ये घमंडिया गठबंधन है, इससे पहले ही आप देखेंगे बिहार के एक शिक्षा मंत्री हैं जिन्होंने शिक्षा मंत्री होने के बाद और एक स्कूल के कार्यक्रम में उन्होंने कहा कि रामचरितमानस नफरती ग्रंथ है और जिस प्रकार से मनुस्मृति को जलाया गया वैसे रामचरितमानस को खत्म कर देना चाहिए। और आ जाइए, फिर आगे बढ़ जाइए, उत्तर प्रदेश में आ जाइए। उत्तर प्रदेश में पूर्व में एक दंगाई पार्टी थी, समाजवादी पार्टी, जिसके कार्यकाल में पांच हजार से ऊपर दंगे हुए। ये मैं नहीं कर रहा हूं, ये सरकारी रिकॉर्ड है। और सिर्फ एक पंथ, एक मजहब, एक संप्रदाय की बात होती थी। सनातन पे और सनातन के मानने वाले को डंडा पड़ते थे। यहां तक कि पूज्य शंकराचार्य उनको बनारस में लाठियों से पीटा गया। यहां तक कि अयोध्या में जब ये मुख्यमंत्री थे तो चौरासी कोसी परिक्रमा होनी थी, उस पर बैन लगा दिया गया। हनुमानगढ़ी मंदिर पर गेट बंद करके लाठीचार्ज हुआ। इसके साथ साथ इनके जो अभी पूर्व में इनके सरकार में जो मंत्री रहे स्वामी प्रसाद मौर्य, सनातन को इस प्रकार से टारगेट करना, ऊंची ऊंची सीधी बातें करना, सनातन को समाप्त करने की बात करना, सनातन के प्रति नकारात्मक सोच समाज में लाना और सनातन का और हिंदू का ब्राह्मण को धर्म बताकर और जिस प्रकार से समाज में द्वेष खोलना, ये दुर्भाग्यपूर्ण रहा। आप आ जाइए डीएमके तमिलनाडु, आप देखिए जो ये घमंडिया गठबंधन का प्रमुख घटक दल है वो, और उसने सीधे तौर पर सनातन को डेंगू, मलेरिया और ऐसे ऐसे टीबी, ऐसे ऐसे शब्दों से उन्होंने संबोधित किया कि वामपंथियों का यह साजिश था। वामपंथियों ने इस कार्यक्रम का आयोजन किया था कि सनातन उन्मूलन समिति करके नाम दिया था, सनातन को खत्म करना। इसके साथ साथ उन्हीं में एक और मंत्री हैं, शिक्षा मंत्री, उन्होंने भी ऐसा बयान दिया। दुर्भाग्यपूर्ण है। कहने का अभिप्राय यह है मैं पूछना चाहता हूं कांग्रेस पार्टी से, दुर्भाग्य है कि कांग्रेस पार्टी के जो अभी वर्तमान में राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उन्होंने क्या कहा? उन्होंने यह कहा कि अगर आप लोग मोदी को वोट देंगे, मोदी मजबूत होगा तो सनातन मजबूत होगा। इसका अभिप्राय क्या है? इससे पूर्व में ही चाहे आप देख लीजिए, दिग्गी राजा को देख लीजिए, हिंदू और हिंदुत्व का अलग चोला बता दे रहे थे कि हिंदू और हिंदुत्व अलग है। आ मैं पूछना चाहता हूं आपसे, अगर हम मानव हैं तो अगर मानवत्व का गुण खत्म हो जाएगा तो हम दानव हो जाएंगे। अगर इस ये शरीर है, इस शरीर से अगर प्राण निकल जाए तो आप स्वाभाविक है कि हमको आज नहीं कल अंत्येष्टि कर ही दोगे। जिस संप्रदाय के मैं मानने वाला हूंगा उस संप्रदाय के हिसाब से आप हमारा दाह संस्कार कर दोगे। तो यह अगर कहना कि हिंदू और हिंदुत्व में अलग फर्क है, सनातन, अब अब देखिए इन्होंने तो सनातन को खत्म करने की बात कर दिया। चलिए ठीक है, थोड़ा बहुत आपको हिंदू और हिंदुत्व में फर्क लगता हो, लेकिन मैं पूछना चाहता हूं कांग्रेस से, जिन्होंने घट ये घमंडी गठबंधन बनाया है, उनसे मैं पूछना चाहता हूं माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी से, आपने कैसे कह दिया कि मोदी मजबूत होगा सनातन मजबूत होगा? सनातन से आपसे आपको क्या सम, समस्या है? उसके बाद इनके बेटे ने भी गलत बयानबाजी किया और लगातार एक नहीं अनेक कांग्रेस में शुरू से ही बोको हराम, आईएसआई, तालिबान से जोड़ दिया। यहां तक कि जब राम जन्मभूमि मंदिर निर्माण का जब आदेश आने वाला था तो 16 16 17 17 वकील खड़े कर दिए, अरे राम जन्मभूमि मंदिर का आदेश आएगा तो इससे बीजेपी को फायदा मिल जाएगा, अभी नहीं होना चाहिए। उससे भी नहीं हुआ तो संतों को फोड़ लिया कि नहीं अभी मुहूर्त सही नहीं है। तो कुल मिला के कहने का अभिप्राय यह है कि घमंडिया गठबंधन के जितने घटक दल हैं, इसमें कुछ ऐसे भी आ, लोग हैं जो सनातन प्रेमी हैं, जिनका जन्म सनातन के लिए हुआ है। मैं मुंबई आया हूं और मुंबई में Shiv Sena प्रमुख जो थे बाला साहब ठाकरे जी स्वर्गीय, जो सनातन के लिए ही जाने जाते थे, उन्होंने विदेशी आक्रांता बाबर था, जिन्होंने धर्म के आधार पर जिस प्रकार से सनातन का मंदिर को तोड़कर अयोध्या में बाबर का नाम का स्थापित कर दिया, उन्होंने गर्व से कहा कि हाँ मैंने किसी राजनीतिक दल ने नहीं कहा, लेकिन बाला साहब ठाकरे ने कहा कि गर्व से कहो हम हिंदू हैं और हमने बाबरी मस्जिद को ध्वस्त किया, मैं गारंटी और मैं जिम्मेदारी लेता हूं। लेकिन आज उनका पुत्र उद्धव जी कर क्या रहे हैं? दुर्भाग्यपूर्ण है। महाराष्ट्र में संतों की हत्या होती है और आज तो आज दुर्भाग्यपूर्ण उनका बयान यह आया कि अयोध्या में भव्य दिव्य मंदिर निर्माण कार्य में इसके पहले ये भी गए थे। मैं इनसे सवाल पूछता हूं, मेरा सवाल उद्धव जी से है, मैं मुंबई में हूं, डंके की चोट पर मेरा सवाल उद्धव जी से है, अगर भारतीय जनता पार्टी के ऊपर आप आरोप लगा रहे हो कि भारतीय जनता पार्टी सनातनियों को अयोध्या बुला रही है और अयोध्या में बुलाने के बाद जब ये राम भक्त बाहर आएँगे तो दंगा करवा देगी, मरवा देगी, गोधरा जैसे कांड करेगी और उसके बाद देश में दंगा फैलाएगा। तो क्या आप कह रहे हो, क्या गोधरा कांड से आपको शर्म नहीं लग रही है? जिस प्रकार से गोधरा कांड के विषय में आपको पता नहीं कितने लोगों की गिरफ्तारी हुई, वो कौन थे? छप्पन सत्तावन लोग की गिरफ्तारी हुई गोधरा कांड में, वो लोग कौन थे? और आप अयोध्या आए तो एक करोड़ रुपया राम जन्मभूमि में दिए, तो ये क्या छलावा था कि आपका ढोंग है, या गिरगिट जैसे रंग बदलने का चाल है, या हिंदुओं को बरगलाकर अपने तरफ करने का यह साजिश है? क्या आप एक आपको क्लियर कट करना पड़ेगा, अगर आप सनातन के साथ हो तो सनातनी जैसे आप मुझको जवाब दो, ठीक है? आपको बीजेपी से नहीं बनती, आपका संघ से नहीं बनती, आप संघ का विरोध करो, आप बीजेपी का विरोध करो, लेकिन बीजेपी का विरोध करते करते, संघ का विरोध करते करते बाला साहब ठाकरे के जो विचार थे, जो उनका हिंदुत्ववादी सोच था, उस पर आपकी क्या मानसिकता है? ये दुर्भाग्यपूर्ण है। और तो मैं कहता हूँ कि ऐसे लोग खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। अयोध्या में एक संतों के खिलाफ राष्ट्रद्रोह का मुकदमा इन डीएमके के नेताओं ने करा दिया, लेकिन अभी तक उदयनिधि जैसे आतंकवादी जो समाज में जहर घोल रहा है, उसके खिलाफ देशद्रोह का मुकदमा क्यों नहीं हो रहा है? ऐसे लोगों पर कार्रवाई क्यों नहीं हो रहा है?
जी, एक सवाल इसी से जुड़ा हुआ जो आपने उद्धव ठाकरे का मुद्दा उठाया, ये कह रहे हैं कि जब जनवरी महीने में 2024 में भव्य राम मंदिर बनकर तैयार होगा, पूजा अर्चना होगी, देश भर से सनातनी भगवान राम को मानने वाले लोग वहां पर पहुंचेंगे, तो ये हत्याकांड कराया जाएगा, दंगा कराया जाएगा, बीजेपी चुनाव जीतेगी। क्या परिवर्तन दिख रहा है आपको बाला साहेब ठाकरे के विचार में और अब जो उद्धव ठाकरे का विचार आ रहा है, क्या अंतर पा रहे हैं आप?
नहीं, दुर्भाग्यपूर्ण है। बाला साहब ठाकरे जी हम लोग के लिए सिरमौर हैं और सनातनी हिंदू शेर है जिसने किसी को सताया नहीं, लेकिन अगर हिंदुओं को किसी ने सताया मारा तो उन्होंने मुंह तोड़ जवाब दिया। मामूली बात नहीं है। उन्होंने पहले किसी के ऊपर बार नहीं किया, किसी को सताए नहीं, लेकिन किसी ने भी अगर हिंदुओं को महाराष्ट्र में टारगेट किया तो उन्होंने मुंह तोड़ जवाब दिया। और लगातार वो सनातन के पक्ष में ऐसी राजनीति वो पसंद ही नहीं करते थे। उन्होंने कहा कि अगर मुझको कांग्रेस से गठबंधन करना हो, सरकार बनाना हो, मैं सरकार को तिलांजलि दूंगा, लेकिन नहीं, सोनिया एंटोनियो माइनो के चरण में जाके उद्धव जी झुक गए, प्रियंका वाड्रा के चरण चाटने लग गए, राहुल बाबा के चरण सहलाने लग गए, लेकिन ये भूल गए कि हमारे पिताजी ने क्या किया था और उन्होंने गिरवी रख दिया Shiv Sena को। मुंबई को साधुवाद देता हूँ, मुंबई के शिव शिवसैनिकों ने उनको आईना दिखा दिया, दिखा दिया कि तुम्हारा क्या अस्तित्व है, खत्म हो गया, Shiv Sena बढ़ गई, Shiv Sena खत्म हो गई। दूसरी बात, उन्होंने यह आरोप लगाया कि एक तो बाला साहब के जो विचार थी और आज उद्धव की कैसी विचारधारा है, उसने संघ और बीजेपी का विरोध करते करते सनातन का विरोध करना शुरू कर दिया।
उसने हिंदुओं का विरोध करना शुरू कर दिया। जिसने भी हिंदुओं का विरोध करना शुरुआत किया उसका पतन निश्चित है। आज देखिए, मोदी जी का विरोध सब लोग करते थे, मोदी जी प्रधानमंत्री हो गए। उत्तर प्रदेश में एक संत है, उनका विरोध करते थे, वो मुख्यमंत्री हो गए। तो जो भी अब हिंदू जग चुका है, सनातनी जग चुका है, सनातनी पहचानता है कौन अपना है कौन पराया है, किसके साथ रहने से फायदा होगी। तो अब की Shiv Sena में जो उद्धव साहब की जो Shiv Sena है उसमें और बाला साहब Shiv Sena में जमीन आसमान का फर्क है। अभी भी मैं चेताता हूं, मुंबई की धरती पर मैं आया हूं और महाराष्ट्र में अभी मौजूद हूं, और मैं इनको चेतावनी देता हूं कि अगर अभी भी आप नहीं सुधरोगे, सनातन के प्रति विचार जो आपके पिताश्री का विचार था उस पर आप खड़े नहीं उतरोगे, तो आज तो कुछ लोग आपके साथ हैं भी, कल को आपके साथ एक भी व्यक्ति नहीं रहेगा। ये संतों का श्राप है, तुम्हारा सर्वनाश होगा। जब मुंबई पालघर में, महाराष्ट्र में संतों की हत्या हुई थी, तब भी मैंने आपको कहा था कि आने वाले दो साल में तुम्हारी सरकार खत्म हो जाएगी। मैंने कहा था, तमाम टीवी चैनल पे है वो चीज। और जब तक सरकार खत्म नहीं होगी तब तक मैं मुंबई में पैर नहीं रखूंगा। लगातार दो वर्ष तक अयोध्या हनुमानगढ़ी में हवन किया और तुम्हारी सरकार का सर्वनाश हो गया, यहां तक कि तुम्हारी पार्टी का चिन्ह भी चला गया। अभी भी वक्त है, तुम संभल जाओ, नहीं संभलोगे तो तुम्हारा नाम लेने वाला कोई नहीं रहेगा। यह श्राप है संतों का।
जो डीएमके के नेता बयान दे रहे हैं, चाहे एमके स्टालिन के बेटे हों उदयनिधि स्टालिन या डीएमके के नेता हो ए राजा, अभी वहाँ के उच्च शिक्षा मंत्री हैं के पोनमुडी, उनका एक बयान आया कि जो India गठबंधन बना है वो India गठबंधन बना ही इसीलिए है कि सनातन का उन्मूलन हो, सनातन को खत्म किया जाए।
नहीं, यही तो यही तो मैंने कांग्रेस पार्टी से सवाल किया, क्या India गठबंधन इसीलिए बना है कि सनातन को खत्म करना? अगर ऐसा है तो कांग्रेस पार्टी को जवाब देना चाहिए। एक तरफ तो ये घटक दल है, वह कहता है कि मैं सभी सनातन धर्म संस्कृति, चाहे इस्लाम हो, यहूदी हो, ईसाई हो, सिख हो, जैन हो, बौद्ध हो, पारसी हो, इसके साथ साथ हमारी आस्था सभी धर्मों में है। तो क्या यही आस्था आपका है कि आपके जो ये घटक दल हैं, डीएमके के नेता लगातार एक नहीं, चाहे वहां का शिक्षा मंत्री हो, चाहे ए राजा हो, चाहे उदयनिधि हो, इसके साथ साथ एक फिल्मी जगत का प्रकाश राज है। अब बताओ इसकी हैसियत हो गया? अरे जिस सनातन को लंकापति रावण नहीं मिटा पाया, जिसका लख सवा लाख बेटे थे, पोते थे, एक लाख पूत थे, जो चौसठ चौकरी राज किया, उस वो सनातन को नहीं मिटा पाया।
तो ऐसे घमंडिया गठबंधन के लोग क्या सनातन को मिटा पाएंगे? ये दुर्भाग्यपूर्ण है। आप देखिए, डेनमार्क में कार्टून बनता है, सनातन को जगने की जरूरत है। हम किसी भी संप्रदाय के विरोधी नहीं हैं, लेकिन मेरा सवाल यह है कि आपको अधिकार किसने दिया? ठीक है, अगर आपको नहीं समझ में आता है, आप एक राजनेता हो, लूट, हत्या, बलात्कार, व्यभिचार, बेशिक्षा, बेरोजगारी, अशिक्षा, इस पर आप सवाल खड़े करिए, इस पर बहस करिए, इस पर चर्चा करिए। सनातन पे आप चर्चा करने वाले कौन होते हैं? नंबर एक। नंबर दो, सनातन को गाली देने वाले, सनातन को डेंगू, मलेरिया, यहां तक कि एड्स जैसे संज्ञा देने वाले आप कौन होते हैं? एक कार्टून बनी डेनमार्क में मोहम्मद साहब के खिलाफ और नौ की नौ पत्रकारों की हत्या हो गई, पूरा विश्व जला। अभी तत्काल की घटना है, एक टीवी चैनल में मैं भी था, नूपुर शर्मा जी भी थी। वहां जिस प्रकार से मुस्लिम पक्षकार सनातन को बोल रहे थे, मैं उस टीवी चैनल से उठ गया, लेकिन नूपुर शर्मा बैठी थी और नूपुर शर्मा ने उस चीज का जवाब दिया। मैं भी यह कह सकती हूं, मैं उनके बयान के साथ में नहीं हूं, लेकिन आज क्या स्थिति हो गई, कन्हैया कुमार जैसे लोगों का सर कट गया। एक डॉक्टर था, वो डॉक्टर ने जिस व्यक्ति को छह लाख रुपया उसकी बहन की शादी में दिया था, उसकी हत्या हो गई। दुर्भाग्यपूर्ण है। कष्ट इस बात की है कि जो घमंडिया गठबंधन है, इस गठबंधन में जितने घटक दल हैं, इसमें कुछ सनातनी भी हैं, ये लोग बोल नहीं पा रहे हैं। मुझको लगता है कांग्रेस की साजिश है। अभी भी इस गठबंधन के लोगों को जगने की जरूरत है। आप ठीक है, मोदी जी का विरोध करिए, आप बीजेपी का विरोध करिए, लेकिन आपको किसी ने अधिकार नहीं दिया सनातन को एड्स, डेंगू, मलेरिया और जो मैं बोल नहीं सकता हूं ऐसे भी लोगों ने संज्ञा दिया है। ऐसा संज्ञा देना, अगर आपके अंदर दम हो तो आप किसी मंच पे आ जाओ, शास्त्रार्थ कर लो, मैं आपको जवाब दे सकता हूं। किसी भी मंच पर सनातनी देने के लिए तैयार हैं। आप बहस कर लो, चर्चा कर लो, संवाद कर लो, आ जाओ किसी मंच पर, हम करने के लिए तैयार हैं। लेकिन आपको किसी ने अधिकार नहीं दिया है कि सनातन का गाली दोगे। सनातन को गाली दोगे तो अभी जनता जग रही है, आपका मुंह तोड़ देगा।
मेरा एक आखिरी सवाल है कि ये जिस प्रकार के बयान आ रहे हैं और बयान रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं, ऐसे लोगों का हल क्या है? क्या कानूनी कार्रवाई ही हल है? और उस पर हम देख रहे हैं कि कोई कानूनी कार्रवाई हो नहीं रही है, कुछ जगहों पर एफआईआर दर्ज हुआ लेकिन कोई कानूनी कार्रवाई नहीं हो रही है, या फिर जनता के न्यायालय में जाना चाहिए और जनता इसका निर्णय लेगी, हमें छोड़ देना चाहिए?
नहीं, पहले बात तो मैं उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय से निवेदन करना चाहूंगा। अभी कई मामले में आपने हस्तक्षेप किया, क्या माननीय चंद्रचूड़ साहब को यह चीज नहीं दिखाई दे रहा है? क्या ये लोग कैसे अपशब्द का प्रयोग कर रहे हैं? इनके खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं होना चाहिए? नंबर एक। नंबर दो, अभी अगर मुझको लगता है मोदी जी अगर कोई कार्रवाई करते हैं तो करना चाहिए उनको, लेकिन मुझको लगता है कि मोदी जी भी डर रहे हैं क्या?
अगर वो कार्रवाई करते तो मुझको लगता है कि ये लोग कहने चल जाए, लगने कहना शुरू कर देंगे कि अब तो स्वतंत्रता भी छीनने वाली, कोई बोल भी नहीं सकता है। अरे स्वतंत्रता का मतलब यह नहीं होता है कि हम इस्लाम को गाली दें, स्वतंत्रता का यह मतलब नहीं होता है कि हम सनातन को गाली दें। आप एक चश्मा से सबको देखिए ना, आपके लिए सनातन के लिए दूसरा चश्मा, इस्लाम के लिए दूसरा चश्मा, ईसाई के लिए दूसरा चश्मा, ये कैसे चलेगा? तो ये तभी रुकेगा जब सरकार सख्त कानून लाए। कोई भी व्यक्ति किसी दल का हो, अगर सनातन ही नहीं किसी भी मजहब, किसी भी संप्रदाय, एक तरफ तो आप ये कहते हो कि देश संविधान से चलता है, बाबा साहब अंबेडकर द्वारा रचित संविधान के तहत यह देश चलना चाहिए, तो यह देश जब रामचरित मानस से नहीं चलता, यह देश जब गीता से नहीं चलता, यह देश जब कुरान से नहीं चलता, यह देश जब बाइबल से नहीं चलता, तो सिर्फ सनातन का ही विरोध क्यों? मैं पूछता हूं इन लोगों से, सिर्फ सनातन का ही विरोध क्यों? आखिर क्या इस्लाम में भी बहत्तर फिरके हैं और तीन हजार जातियां हैं, एक दूसरे की जातियां में शादी नहीं होती, हलाला और तीन तलाक पर सवाल नहीं खड़े होते, बहनों के साथ क्या दुर्व्यवहार होता है उस पर कोई चर्चा नहीं करता। क्या ये कुरीति नहीं है? सनातन में कुरीति थी सती प्रथा, उसको हम लोगों ने खत्म किया, आप लोगों ने स्वीकार किया। सनातन में कुछ लोग थे जो छुआछूत करते थे, वो भी आज खत्म हो गया। कहीं से कोई कहीं आ नहीं सकता है। मैं साधु हूं, मेरी जात बता दूं, मंदिर में किसी भी प्रकार से कोई रोक टोक नहीं है। लेकिन आप देखो ईसाई में भी सोलह सौ जातियां हैं, मरने के बाद उनको कहां दफन किया जाता है ये भी तय करता है। हमारे सनातन में तो कहीं कुछ नहीं है, हर व्यक्ति खत्म होने के बाद एक ही घाट है, कहां राजा क्या रंग क्या साधु, सबको वही व्यवस्था है। तो इस प्रकार से अगर किसी को सनातन से तकलीफ है, किसी से हिंदू को तकलीफ है, आप समझ सकते हो कि 80 प्रतिशत हिंदू बाहुल्य, सनातन बाहुल्य के जगह पर सनातन को खत्म करने की बात हो रही है। इसी के नाते यहां संविधान की राज है। अगर रामचरित मानस और गीता और रामायण का राज होता तो ऐसे लोग नहीं बोल सकते थे। इसके नाते कानून बनना चाहिए, सख्त कानून बनना चाहिए और ऐसे लोगों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए और उदयनिधि जैसे लोगों को तो फांसी होना चाहिए। स्वामी प्रसाद मौर्य जैसे लोगों को कभी घर से बाहर निकलने नहीं देना चाहिए। ऐसे लोग जो सनातन के खिलाफ बोलते हैं, इनके ऊपर सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए।
बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। तो साफ स्पष्ट राय है कि इस पर एक कठोर कानून बनना चाहिए और जो भी किसी धर्म का अपमान करते हो, आपत्तिजनक टिप्पणी करते हो, उन पर कठोर कार्रवाई होनी चाहिए। कैमरामैन आसिफ खान के साथ मृत्युंजय सिंह, ABP news, मुंबई।